Hello dear student, welcome to our lecture. चलिए आज का लेक्चर स्टार्ट करते हैं और आज का लेक्चर हमारा है लेक्चर नंबर 32 और आज हम पढ़ने वाले हैं Goodwill of Business. तो ये कॉन्सेप्ट स्टार्ट करने से पहले मैं आपको एक सिंपल सा क्वेश्चन पूछता हूँ, Goodwill क्या होती है। अगर ये क्वेश्चन मैं आपको पूछूँ और एक और क्वेश्चन मैं अगर आपको पूछता हूँ कि टेली कम्युनिकेशन सेक्टर, टेली कम्युनिकेशन सेक्टर में अगर मैं नाम लेता हूँ तो आपका नाम आपके दिमाग में क्या आएगा? सबके दिमाग में आएगा, टेली कम्युनिकेशन बोलता हूँ तो सबके दिमाग में जियो आएगा। Because जियो जो कंपनी है इन्होंने ऐसा रेपुटेशन बना के रखा है कि कभी भी हम टेली कम्युनिकेशन सेक्टर की बात करेंगे तो हमारे दिमाग में जियो आता है, because उनका रेपुटेशन है। तो वही आज हम सीखने वाले हैं कि Goodwill किस तरीके से कैलकुलेट होता है और Goodwill का मीनिंग क्या होता है। ये जो कॉन्सेप्ट है Goodwill कैलकुलेट करने का और प्लस Goodwill का जो, जो भी कॉन्सेप्ट मैं यहाँ पे पढ़ा रहा हूँ उसके बहुत सारे अल्टरनेटिव्स है। अल्टरनेटिव का ये मतलब है कि Goodwill कैलकुलेट करने के काफ़ी सारे तरीके, अलग-अलग मेथड्स, बहुत सारे मेथड है, बट आपके स्टडी मटेरियल में एक सिंपल सा मेथड दिया है, मैं आपको वही पढ़ाने वाला हूँ। Because ये जो Goodwill का कॉन्सेप्ट है, अगर आप कोई प्रोफेशनल कोर्सेज करते हो, C A, C S, C M A, या फिर आप बी कॉम जब करोगे या फिर एम कॉम करोगे, तो वहाँ पे आपको एक सेपरेट चैप्टर ही मिलेगा Goodwill का और काफ़ी डिटेल में वो चैप्टर्स होते हैं। तो Goodwill का कॉन्सेप्ट बहुत ही बड़ा है, बट आपके सिलेबस में खाली एक छोटा सा कॉन्सेप्ट दिया उन्होंने, जस्ट मीनिंग दिया है और एक मेथड दिया है, तो उतना मैं आपको यहाँ पे बता देता हूँ Goodwill का। सबसे पहले मैं यहाँ पे आपको मीनिंग बताता हूँ Goodwill की। Goodwill may be described as the aggregate of those intangible attribute of a business which contribute its superior earning capacity over a normal return on investment. ये पढ़ने के बाद मुझे पता है आपको कुछ समझ में नहीं आया होगा कि Goodwill का मीनिंग क्या है। तो आप ये जो डेफिने-, ये जो मीनिंग दिया है इसमें ये बताया गया है कि Goodwill का मतलब ये है सुपीरियर अर्निंग कैपेसिटी। अगर मैं आपके कंपनी की Goodwill, Goodwill कैलकुलेट करना चाहता हूँ तो आपके कंपनी का जो अर्निंग कैपेसिटी है दूसरों के अर्निंग कैपेसिटी से, कैपेसिटी से कितना ज़्यादा है उसे हम बोलेंगे Goodwill. अब इस कॉन्सेप्ट को और अच्छे से समझने के लिए मैं यहाँ पे आपको एक एग्जांपल बताता हूँ। तो यहाँ पे जो मीनिंग लिखा है ये आपको काफ़ी अच्छे से समझ में आ जाएगा। सपोज़ ये आपकी कंपनी है, ये आपकी कंपनी है और आपकी कंपनी में आप मैन्युफैक्चर करते हो मोबाइल, आपकी कंपनी में मैन्युफैक्चर करते हो मोबाइल, और ये जो है ये मोबाइल इंडस्ट्री है। अब मैं आपको एक बात यहाँ पे बता दूँ, फर्म और इंडस्ट्री में क्या फ़र्क है? ये एक कंपनी की मैं बात कर रहा हूँ जो आपकी कंपनी है ये, और ये जो मैं बात कर रहा हूँ ये मोबाइल इंडस्ट्री है। मीन्स इसमें बहुत सारे मोबाइल की जितनी भी कंपनीज होती है वो सब यहाँ पे कवर होती है, मोबाइल इंडस्ट्री। ठीक है, अब अगर आपकी जो कंपनी है, जो मैं आपकी कंपनी की बात कर रहा हूँ, अगर आपने एक साल में टेन लाख रुपीस इन्वेस्ट किया है अपने बिजनेस में और आपने कमाया है एक लाख रुपया, ये एग्जाम्पल समझिए कि आपने अपने बिजनेस में कितना इन्वेस्ट किया है, दस लाख रुपया, और आपने कमाया कितना है, एक लाख रुपया। वही अगर मैं इस इंडस्ट्री में जो लोग काम करते हैं, अगर उन्होंने एक लाख रुपया इन्वेस्ट किया तो वो खाली एटी थाउजेंड कमा पा रहे हैं। वो कितना कमा रहे हैं, एटी थाउजेंड, ये मोबाइल इंडस्ट्री वाले। तो आप कितना कमा रहे थे, एक लाख, और ये जो मोबाइल इंडस्ट्री है वो कितना कमा रहे हैं, एटी थाउजेंड। तो आप ज़्यादा कितना कमा रहे हो, आप एक्स्ट्रा कितना कमा रहे हो, आप एक्स्ट्रा कमा रहे हो ट्वेंटी थाउजेंड। तो जो ट्वेंटी थाउजेंड आपने एक्स्ट्रा कमाया है वो आपका Goodwill है। देखिए अब ये जो डेफिनेशन है, मीनिंग है, ये मैं आपको बता देता हूँ। देखिए यहाँ पे क्या लिखा है, Goodwill may be described as the aggregate of those intangible attribute of a business which contribute, contribute to its superior earning capacity. Superior मतलब extra earning capacity over a normal return. ठीक है, तो यहाँ पे मैं कैलकुलेशन आपको बता देता हूँ। जैसे कि Goodwill का कैलकुलेशन कैसे होगा, Goodwill इक्वल टू होता है actual profit minus normal profit. Actual profit मतलब आपका एक्चुअल प्रॉफिट, और आपका एक्चुअल प्रॉफिट कितना है, एक लाख रुपया। ठीक है, और अब मतलब आपने इन्वेस्ट कितना किया, टेन लैक्स, और कमा कितना रहे हो, एक लाख। तो यहाँ पे लिखा है सुपीरियर अर्निंग कैपेसिटी पूछ रहा है, एक्स्ट्रा कितना कमा रहे हो। तो उसका कंपैरिजन हमें इंडस्ट्री से करना पड़ेगा। इंडस्ट्री वाले कितना कमा रहे हैं, एटी थाउजेंड, तो आप एक्स्ट्रा कितना कमा रहे हो, ट्वेंटी थाउजेंड। तो ये ट्वेंटी थाउजेंड क्या है, सुपीरियर अर्निंग कैपेसिटी है। देखिए यहाँ पे लिखा है superior earning capacity over a normal return on investment. मतलब आप जितना भी पैसा इन्वेस्ट कर रहे हो उस पर आप एक्स्ट्रा कितना कमा रहे हो, एक्स्ट्रा आपने ट्वेंटी थाउजेंड कमाया है तो twenty thousand is your Goodwill. तो दूसरों से जो आप एक्स्ट्रा कमा रहे हो ना, ज़्यादा कमा रहे हो, वो आपका होता है Goodwill. तो सिंपल सा मेथड था Goodwill कैलकुलेट करने के। अब मैं आपको और थोड़ा सा यहाँ पे मीनिंग बता देता हूँ Goodwill का। It may arises from such attribute as favourable location, the ability and skill of its employee and management, quality of its products and service, customer satisfaction. अब ये एट्रीब्यूट का मतलब क्या है कि जो आपने सुपीरियर अर्निंग कैपेसिटी की थी, जो आपकी एक्स्ट्रा अर्निंग कैपेसिटी थी, वो किस तरीके से आई थी या फिर कैसे मिला था। आप ऐसे लोकेशन पे हो, आपका कोई फेवरेबल लोकेशन है कि वहाँ पे आप ज़्यादा कस्टमर अट्रैक्ट कर रहे हो, या फिर आपकी एबिलिटी, आपकी स्किल, आपके एम्प्लॉय इतने अच्छे हैं कि आपका प्रोडक्ट इतना अच्छा है कि उसकी वजह से आप एक्स्ट्रा पैसे कमा रहे हो, एक्स्ट्रा अर्निंग कैपेसिटी हो रही है आपकी, या फिर आपकी मैनेजमेंट की क्वालिटी, या फिर quality of your goods and services, या फिर कस्टमर सेटिस्फैक्शन जो होता है वो आपने अच्छे से किया है। तो ये एट्रीब्यूट की वजह से Goodwill कैलकुलेट, Goodwill जो होता है वो अराइज होता है, Goodwill वहाँ पे आता है। Goodwill is the reputation of business express in terms of money. तो Goodwill क्या होता है? ये होता है आपका रेपुटेशन और उसे हम एक्सप्रेस करते हैं in terms of money. Goodwill is an intangible assets. अब Goodwill क्या होता है? वो intangible असेट्स होता है। जैसे मैं आपको जियो की बात करूँ तो जियो का मैं अगर आपको पूछूँ, जियो कंपनी जो है उसका अगर मैं आपको बोलूँ कि उसका Goodwill किसी ने देखा है क्या? नहीं, Goodwill आप देख नहीं सकते। टेलीकम्युनिकेशन का नाम लेता हूँ तो आपके दिमाग में रिलायंस आता है, रिलायंस आता है, जियो आता है, बट उसका आपको ये मनी वैल्यू नहीं आता, तो वो intangible असेट्स है। तो intangible असेट्स जो होते हैं उनके मनी वैल्यू को हम लोग क्या करते हैं, कैलकुलेट करते हैं। और मेथड मैंने आपको एक मेथड, मेथड मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया। अब ये असेट्स है तो इसे हम रिकॉर्ड कहाँ करेंगे? हम लोग रिकॉर्ड करते हैं फिक्स असेट्स में, ऐसे Goodwill. जैसे टोटल फिक्स असेट्स कितना है, 80,000, उनका इसका मिस्टर ए का और उनका Goodwill हो सकता है 20,000। तो Goodwill कहाँ पे रिकॉर्ड होता है? फिक्स असेट्स में। होप आज का वीडियो आपको समझ में आ गया होगा। Thanks for watching our video. Subscribe our channel to watch more videos.